Hi everyone, welcome to TathaGat. आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं tissnet के STATIC GK के ऊपर। लास्ट जो हमारा वीडियो था उस पर हमने बात किया tissnet इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS पे। आज का ये वीडियो होगा STATIC GK के ऊपर। तो आइए शुरू करते हैं। STATIC GK में सबसे पहले जो आपको पढ़ना है वो है international and national organisation. International organisation में आपको UNO, International Court of Justice, International Monetary Fund, World Bank, COP 27, इस टाइप के जो भी ऑर्गेनाइजेशन है जो लास्ट सिक्स टू सेवन मंथ में न्यूज में है वो आपको अच्छे से पढ़ लेना है। उसका हेडक्वार्टर्स, चेयरमैन, टैगलाइन, कितने मेंबर्स कंट्री हैं, ये आपको देख लेना है। नेशनल ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात कर लें तो IRDAI, SEBI, UIDAI, Telecom Regulatory Authority of India, Bombay Stock Exchange, National Stock, ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया में उसको आपको देख लेना है। जैसे आपने नेशनल के लिए प्रिपेयर्ड करा है वैसे ही आपको इंटरनेशनल के लिए प्रिपेयर्ड करना है। चेयरमैन, मेंबर्स, हेडक्वार्टर, लोगो, ये चीजें आपको देख लेनी है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इकोनॉमिक इशू। इकोनॉमिकल इशू में आपको क्या पढ़ना है? देखो, इकोनॉमी की जब भी बात होगी तो आपको जीडीपी, जीएनपी, आरबीआई के जो टर्म्स होते हैं, repo rate, reverse repo rate, है ना, जैसे बहुत सारे ऐसे नई टर्मिनोलॉजी आती है जैसे ब्लड मनी क्या है, है ना, शेयर मार्केट के बहुत सारे टर्म्स आते हैं, आईपीओ क्या है, पार्टिसिपेटरी नोट्स क्या है, तो ये जो इकोनॉमिकल टर्म्स हैं उसको आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है government schemes. Last seven to eight years में नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट ने मल्टीपल स्कीमें लॉन्च की हैं, जिसमें आपको कौन-कौन सी स्कीमें पढ़नी है। प्रधानमंत्री जनधन योजना, इस साल इस स्कीम ने अपने एट इयर्स कंप्लीट किए। डिजिटल इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, डिजी लॉकर को आपने देखा होगा, डिजी लॉकर में कैसे आप डॉक्यूमेंट्स वगैरह को स्टोर करके सारी चीजें डिजिटलाइजेशन को हम बढ़ा रहे, वैसे ही हमने डिजी डॉक्टर एक लॉन्च किया है। डिजी परिवहन से रिलेटेड हमने बहुत सारे इस टाइप के स्कीम और ऐप लॉन्च किए हैं। उज्ज्वला योजना, सौभाग्य योजना, भारतमाला, सागरमाला, ऐसे जितने भी गवर्नमेंट स्कीम है जो इंपॉर्टेंट है वो आपको अच्छे से पढ़ लेना है। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है बेसिक पॉलिटी आपको पढ़ना है, पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन आप कह सकते हो, जिसमें सुप्रीम कोर्ट का पूरा का पूरा फाउंडेशन पढ़ लेना, कौन सा आर्टिकल है, कितने जजेस हैं, प्रेजेंट सीजीआई कौन है, फर्स्ट सीजीआई कौन थे, हाई कोर्ट से रिलेटेड, पार्लियामेंट जरूर अच्छे से पढ़ लेना। और अभी रिसेंट में आपका बजट आने वाला है तो बजट के बारे में ज़रूर पढ़ लेना, बजट कैसे प्रेजेंट होता है, किस लोकसभा या राज्यसभा दोनों का क्या इक्वल वेटेज है, प्रेसिडेंट एंड वाइस प्रेसिडेंट दोनों इस साल न्यू इलेक्ट हुए, तो इनके फंक्शन, इनके पावर्स, आर्टिकल्स ये पढ़ लेना, बेसिक पॉलिटी, बस यही चीज़ें पढ़नी आपको, कुछ नहीं। और फंडामेंटल के कुछ आर्टिकल ज़रूर पढ़ लेना। और tissnet में आपको पता है कि सोशल अवेयरनेस को लेकर tissnet कितना अच्छा काम करता है, तो आपको देखना होगा कि जो directive principle of state policy है उसको एक बार ज़रूर रिवाइज करके जाना। अगर फंडामेंटल नहीं भी पढ़ रहे हो तो directive principle of state policy article 36 से लेकर 51 तक ज़रूर एक बार पढ़ के जाना। नेक्स्ट है हमारा बेसिक ज्योग्राफी। अब ज्योग्राफी में क्या पढ़ना है, थोड़ा यूनिवर्स, प्लैनेट सिस्टम के बारे में पढ़ लेना, एटमॉस्फेरिक लेयर के बारे में पढ़ लेना, ओशियन के बारे में पढ़ लेना कि वर्ल्ड में कितने ओशियन हैं, अटलांटिक ओशियन, पैसिफिक ओशियन, इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेना, ट्रेंचेस के बारे में पढ़ लेना। और साथ ही साथ जितने भी हमारे सेवन कॉन्टिनेंट हैं उन सेवन कॉन्टिनेंट का हाईएस्ट पीक कौन सा है। फॉर एग्जाम्पल एशियन कॉन्टिनेंट की अगर हम बात करें तो माउंट एवरेस्ट हाईएस्ट पीक है। तो अब माउंट एवरेस्ट जब आप पढ़ोगे तो उसके साथ साथ आप हिमालय भी पढ़ लेना, ट्रांस हिमालय भी पढ़ लेना, ग्रेटर हिमालय, ये सब थोड़ा सा आप पढ़ लेना। अफ्रीका का हाईएस्ट पीक कौन सा है, यूरोप का हाईएस्ट पीक कौन सा है, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, ये माउंटेन के प्रोस्पेक्टिव से आप पढ़ लेना, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा बेसिक हिस्ट्री के बारे में। तो हिस्ट्री में तो बहुत ही वास्ट है, इंडियन हिस्ट्री देख लो, वर्ल्ड हिस्ट्री देख लो, एंशिएंट है, मेडाइबल है, ये चीज़ आपको करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में पढ़ लेना है, सोशल रिलीजियस मूवमेंट के बारे में पढ़ लेना है कि अंबेडकर जी ने कौन कौन सा सोशल रिलीजियस मूवमेंट लेकर आए, ज्योतिबा फुले कौन से लेकर आई, है ना, ये थोड़ा देख लेना। और एक बार इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि इतने सालों के बाद पहली बार नॉन गांधी फैमिली से कोई कांग्रेस का प्रेसिडेंट अपॉइंट हुआ है। तो वो एग्जाम में पूछ सकता है कि फर्स्ट सेशन का हुआ, लास्ट सेशन का हुआ, तो एक बार कांग्रेस के सारे इंपॉर्टेंट सेशन जरूर आप लोग देख लोगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इंटरनेशनल कन्वेंशन को लेके, और यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं। जैसे पेरिस क्लाइमेट समिट 2015 हुआ, तो इंटरनेशनल कन्वेंशन आपको पढ़ना होगा। वियना कन्वेंशन पढ़ लेना। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से लेके बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल कन्वेंशन हुए। रामसर साइट कन्वेंशन पढ़ लेना जो 1972 में हुआ। बायोडाइवर्सिटी कन्वेंशन पढ़ लेना, यानी कि जितने भी इंटरनेशनल प्रोटोकॉल हैं, इंटरनेशनल अग्रीमेंट है एनवायरनमेंट से रिलेटेड, सोशल जस्टिस से रिलेटेड, कोर्ट एंड जुडिशरी से रिलेटेड, ये सारे कन्वेंशन आपको बहुत अच्छे से पढ़ लेना है। और स्पेशली ईयर जरूर पढ़ लेना कि किस ईयर में इस कन्वेंशन को इंप्लीमेंट किया गया था। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है कंप्यूटर बेसिक फंडामेंटल। अब बेसिक फंडामेंटल में आपको क्या पढ़ना है, जैसे आपने लास्ट ईयर देखा होगा कि एच टी टी पी का आपको फुल फॉर्म पूछ लिया है, एच टी एम एल का फुल फॉर्म पूछ लिया है, ठीक है। तो ऐसे जो फुल फॉर्म है ना, कभी कुछ शॉर्ट की पूछ लेगा आपको, कॉपी किससे होगा, पेस्ट किससे होगा, टेक्स्ट को बढ़ाना है कम करना है तो उसके लिए कौन सा शॉर्ट की यूज़ करते हैं। तो जो बेसिक्स फंडामेंटल है कंप्यूटर, कंप्यूटर जैसे आप देख लेना कि सुपर कंप्यूटर इंडिया का कौन सा है, वर्ल्ड का सुपर कंप्यूटर कौन सा है। तो जो कंप्यूटर से रिलेटेड जो चीज़ें न्यूज़ में चल रही है ना, उसके बारे में एक बार जरूर देख लेना। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है सेंसस रिपोर्ट 2011। अब देखो सेंसस के बारे में जब भी आप पढ़ोगे तो आपको उसमें लिस्ट देख लेनी है कि पॉपुलेशन डेंसिटी में नंबर वन स्टेट कौन सा है, सिटी कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन से हैं, है ना। साथ में एससी पॉपुलेशन किस स्टेट में सबसे ज़्यादा है, एसटी पॉपुलेशन किस स्टेट में कम है, लिटरेसी में यूनियन टेरिटरी में या स्टेट में नंबर वन नंबर टू पोजीशन पे कौन सा है। सेक्स रेशियो जरूर देख लेना कि मेल फीमेल का जो रेशियो है इसमें नंबर वन स्टेट कौन सा है, नंबर टू कौन सा है, लास्ट कौन सा है। तो सेंसस को एक बार आप गो थ्रू ज़रूर कर लेना। आप ऐसा कोई भी ईयर नहीं रहा हो जहां पे tissnet ने सेंसस के ऊपर क्वेश्चन ना पूछा हो। तो एक बार आप इसको अच्छे से रिपोर्ट अगर 2011 वाला पढ़ लोगे तो आपका काम हो जाएगा। और साथ ही साथ इसके साथ एनपीआर और एनआरसी को भी बार गो थ्रू कर लेना, क्योंकि सेंसस के साथ ही इन दोनों को लिंक करके देखा जाता है। तो नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर और नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स, इसको भी आप लोग एक बार गो थ्रू कर लेना। नेक्स्ट है हमारा important tribes and the festival. जैसे नॉर्थ ईस्ट में और साउथ में कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल सेलिब्रेट की जाती हैं, जैसे पोंगल है, ओनम है, बिहू है, हॉर्नबिल फेस्टिवल है। तो साउथ के जो हमारे चार स्टेट हैं, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, इनके जो इंपॉर्टेंट स्टेट फेस्टिवल है उसको आप एक बार नोट डाउन करना, मैच द फॉलोइंग में पूछ लेते हैं। और खासकर जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के एट स्टेट हैं उनके इंपॉर्टेंट फेस्टिवल के बारे में देख लेना। कुछ ट्राइब से भी क्वेश्चन पूछ लेगा, जैसे पूछ लेगा गोंड ट्राइब्स कहाँ से हैं, आपको पूछ लेगा सेंथल ट्राइब्स कहाँ से हैं। तो जो ट्राइब्स है ना, जिसको हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स जिसको बोलते हैं, ये न्यूज़ में किसी ना किसी कारण से रहते हैं। और अभी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि हमारा जो पार्लियामेंट है वो ट्राइब्स को लेके एक बिल लेकर वो लोग आए हैं और ट्राइब्स में कुछ कास्ट को हमने इंक्लूड किया है और कुछ को एक्सक्लूड किया है। तो ट्राइब्स की एक लिस्ट आपको आराम से कहीं भी इंटरनेट पे मिल जाएगी, वहां से ढूंढ के ट्राइब्स को अच्छे से पढ़ लेना। नेक्स्ट है हमारा इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशन। लास्ट ईयर आपने देखा होगा रेवोल्यूशन से क्वेश्चन पूछा है, उसके भी लास्ट ईयर रेवोल्यूशन से क्वेश्चन पूछा है। तो रेवोल्यूशन की लिस्ट आसानी से मिल जाती है, black revolution, blue revolution, grey revolution, white revolution, evergreen revolution, pink revolution. तो ये रेवोल्यूशन की एक लिस्ट है, आपको आराम से वो लिस्ट मिल जाएगी। लिस्ट के साथ साथ आपको ये भी देखना है कि who was the founder of black revolution, who was the founder of grey revolution, white revolution, pink revolution. तो ये उनके फाउंडर के बारे में भी क्वेश्चन पूछता है, प्लस आपको किस फील्ड से वो रेवोल्यूशन रिलेटेड है ये भी पूछता है। तो आप रेवोल्यूशन की एक कंप्लीट लिस्ट प्रिपेयर कर लोगे। नेक्स्ट है हमारा स्पोर्ट्स टर्मिनोलॉजी के ऊपर, मतलब स्पोर्टिंग टर्म्स आपसे पूछ लेगा कि जैसे डूरंड कप, संतोष ट्रॉफी, है ना, आपसे पूछ लेगा देवधर ट्रॉफी, दिलीप ट्रॉफी। तो जैसे ट्रॉफी का नाम होगा ना, आपसे वो पूछ लेगा। आपसे पूछ लेगा यूरो कप किससे रिलेटेड है, है ना। तो नेशनली और इंटरनेशनली जो भी ऐसे स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई टर्म्स हैं वो आपको एक बार देख लेना, चाहे वो ट्रॉफी हो या रिलेटेड टू पर्टिकुलर स्पोर्ट्स हो। जैसे आपसे पूछ लेगा कॉर्नर किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, है ना, कॉटन बॉल किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, और साथ ही साथ बास्केटबॉल, कबड्डी, है ना, बेसबॉल, इसमें ना नंबर ऑफ प्लेयर्स जरूर पढ़ लेना। ये एग्जाम में पूछा हुआ आप देख लेना लास्ट टू टू थ्री इयर्स के क्वेश्चन को। आपसे पूछा है कि बास्केटबॉल में कितने प्लेयर्स होते हैं, आपसे पूछा है कि कबड्डी में कितने प्लेयर्स होते हैं, और खासकर क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी नहीं पूछेगा आपसे। एवरीबडी नो कि भाई इनमें 11 प्लेयर्स होते हैं, लेकिन ये सारे जो नॉन फेमस स्पोर्ट्स हैं, है ना, इसको जरूर आप देख लेना, क्योंकि प्लेयर्स है यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। अब आपको पता होगा कि वर्ल्ड में एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। उसने 193 कंट्री जो उसके मेंबर कंट्री हैं उनको एक लिस्ट दी है, मतलब 17 गोल्स की एक लिस्ट दी है, और कहा है कि 2030 तक आपको ये सारे गोल्स अचीव करने, including India, China and some developing nation. इनको बोला है कि आप ये सारे गोल्स अगर आप अचीव कर लेते हो तो इससे आपकी कंट्री की ग्रोथ बढ़ जाएगी और जो हमारे इंडिया में या चाइना में जो लोग अंडर प्रिविलेज लोग हैं उनको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि गोल नंबर वन क्या है। जैसे आपसे पूछ लेगा हंगर, तो हंगर एक गोल है कि हमें जीरो हंगर टारगेट को अचीव करना है, तो ये कितने नंबर गोल में, फर्स्ट में है कि सेकंड है। वुमेन डेवलपमेंट के ऊपर बात किया है, चाइल्ड डेवलपमेंट के ऊपर बात की गई, तो कितने नंबर का गोल है। तो आपको गोल नंबर वन से लेकर गोल नंबर सेवनटीन तक दो तीन बार अच्छे से रिवाइज कर लेना, यहाँ से एक क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो अब तक हमने इस वीडियो में जो भी डिस्कशन किया वो STATIC GK से रिलेटेड है, और लास्ट वाली वीडियो में मैंने आपको CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड सारी चीज़ें बता दी। अगर आप ये दोनों वीडियो देख लेते हो और इससे जुड़े हुए सारे टॉपिक्स को अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हो तो आई एम श्योर कि आपको tissnet में जीके में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आप अच्छा स्कोर ला पाओगे tissnet में। ये दोनों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.